Guys welcome back to our channel the st vlogs। तो आज के इस व्लॉग में आप सभी का स्वागत है गाइस। चलिए आज के इस व्लॉग को स्टार्ट करते हैं गाइस। अभी दोपहर का टाइम है गाइस और ये देखो ऊपर पतंग आई हुई है, तो भाई इसको ये झाड़ लेके ये डंडा लेके आया है। अब इसको उतारेंगे गाइस और लेके चलेंगे। थोड़ा मैं पतंगों को लूटने के अंदर ही बिजी हूँ गाइस। क्या करूँ गाइस, जैसे पतंग लंबी देता हूँ, जैसे कोई अपना कोई पतंग आके नीचे गिर जाती है। अब नहीं जाऊँ तो भाई कोई बच्चा उठा ले जाएगा, इससे बढ़िया कि भाई मैं उठाऊँ। तो भाई देखो अभी छत पे बिल्कुल खाली आता आया था, इतनी पतंगें कर ली और एक बड़ी वाली पतंग भी आई थी जस्ट अभी, तो ये भी ले ली गाइस। इसलिए आज ब्लॉग नहीं बना पाऊँगा कि भाई आपने कल का ब्लॉग देखा होगा, आप बोर हो गए ये पतंग लूट ली, वो पतंग लूट ली, ऐसी पतंग लूट ली, वैसी पतंग लूट ली। इसलिए आज मैं गाइस थोड़ा ब्लॉग कम कर रहा हूँ। बाकी आप कहोगे तो ब्लॉग कर लेंगे, लूटने का बना लेंगे। बाकी वो रखी मेरी पतंग, छोटी सी पन्नी की उड़ा रहा हूँ, उसे चार पेज काट चुका हूँ अब तक, और अब काटूंगा बस। एक छोटी पतंग रखता हूँ गाइस, काफ़ी अच्छी मस्त उड़ाता हूँ गाइस। और ये अपना ट्राईपॉड यहाँ पे क्या कर रहा है, क्योंकि भाई मैं यहाँ पे आया था एक वीडियो शूट के लिए, तो भाई अब वीडियो शूट तो हो गई, ये चलेंगे जब ये चलेंगे इतनी पतंगों को और इस ट्राईपॉड को। इन दो पतंगों में से कटेगी तो भाई आप बता दो किसके पास आएगी, मेरे पास ही आएगी ऑब्वियस बात है। तो गाइस अब मेरे को फिर से जाना पड़ेगा, इसलिए गाइस मैं ब्लॉग नहीं बना रहा। देखो भाई सकरात का सीज़न है जो बिल्कुल पास आ चुका है, इतनी पतंगें उड़ने लग गई है। शाम को नहीं, इस टाइम तो भाई एक भी नहीं रहता था, अब देखो भाई कितने उड़ने लग गए हैं। और भाई अपना तो लूटने का काम है, यहाँ खड़े खड़े लूट ले रहे हैं। उसके चक्कर में देखो गाइस कितनी तगड़ी लग गई मेरे, लग गई क्या वो उससे हो गया झाड़ियों से। गाइस सुबह का टाइम है गाइस, और अभी सकरात के सिर्फ तीन दिन रह गए हैं गाइस, तीन। भाई आज सुबह सुबह मौसम क्या मस्त है गाइस, सुबह का टाइम देखो गाइस क्या मस्त लग रहा है, खुला खुला मौसम है गाइस, बादल हो रखे हैं लेकिन मौसम है जो काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये पेड़ देखो भाई कैसा लग रहा है, सूखा बिल्कुल खतरनाक। और गाइस ये देखो 2023 की पतंग टक रही है गाइस, लेकिन मैं उसको ले नहीं पा रहा हूँ क्योंकि भाई वो काफ़ी दूर है मेरे से, उसको ला भी नहीं सकता भाई, नीचे गिर जाए तो मैं उठा भी लाऊँ अंदर उसके, लेकिन अब भाई लटकती को कहाँ से उठा के लाऊँ, पेड़ के अंदर थोड़ी चढ़ूँ गाइस। गाइस अब बस सकरात आने वाली है बस गाइस, लेकिन सकरात के आने, आने में मतलब कोई मतलब नहीं होता। सकरात के आने से पहले जो मज़े होते हैं ना बस वही मज़े होते हैं, उसके बाद तो कोई मतलब नहीं। तो आप सभी को यही बता रहा हूँ कि भाई सकरात आती है ना उसके बाद में कोई मज़ा नहीं है, मतलब सकरात आती है उस दिन, मतलब एक दिन उड़ा की फ्री, लेकिन सकरात का जो पहले का टाइम होता है पंद्रह बीस दिन पहले जब हम लूटते हैं पतंगे, पतंगे इकट्ठी करते हैं, पतंगे उड़ाते हैं, तो भाई पंद्रह बीस दिन तक एक साथ उड़ाएंगे और सकरात के एक दिन कोई मतलब नहीं है गाइस। सकरात से पहले का ये मज़ा गाइस, सकरात के बाद में कुछ मज़ा नहीं है। सुबह का टाइम तो है ही जैसा कि, तो गाइस आज मैंने सोचा कि भाई आज खूब सारा कंटेंट छापेंगे, जो अपनी पतंगे हैं, चरखे हैं, वो सभी दिखाएंगे और अलग अलग वीडियोस लाएंगे आपकी तरह। लेकिन आप कमेंट्स नहीं कर रहे हो कि भाई आपको किस तरह की वीडियो चाहिए, कौन सा मंजर दिखाऊँ आपको, कौन सी पतंगे दिखाऊँ, प्राइस की बात नहीं करते हो गाइस आप। आप जल्दी से मेरे को कमेंट में बता के बताओ कि आपको किस तरह किस टाइप का कंटेंट चाहिए गाइस। मैं वैसा ही कंटेंट बनाने की कोशिश करूँगा। बाकी आज मैं काफ़ी सारे कंटेंट है दिमाग में मेरे, वो बनाऊँगा, फिर आप देखना उनको गाइस।
ये देखो भाई सामने धूप भी आ चुकी है मस्त, और बादल हो रहे हैं। और ये देखो गाइस धूप आ रही है, कितनी खतरनाक लग रहा है गाइस। आजकल सही में ये दूसरे फ़ोन होते हैं उनकी क्वालिटी बिल्कुल ख़त्म होती है। ये देखो सूरज को कैसे दिखा रहा है भाई, दिखाएगा भी ऐसा ही भाई, क्योंकि बीस हज़ार रुपये का फ़ोन कुछ ऐसा ही दिखा सकता है। और ये देखो गाइस क्या मस्त बादल है, वाह। आज मौसम खुला खुला रहेगा गाइस, इसलिए मैंने सोचा कि भाई आज सुबह से ही कंटेंट बनाना स्टार्ट करेंगे, क्योंकि भाई दो बजे तक तो मेरी क्लास आती है, बारह बजे तक तो क्लास आती है, एक बजे तक क्लास आती है, फिर एक बजे के बाद में पूरा कंटेंट ही कंटेंट का काम रहेगा गाइस। आज अपने को स्टूडियो की सफाई भी करनी है, तो चलिए पहले स्टूडियो क्लीनिंग करते हैं, उसके बाद में वहीं पे तो कंटेंट बनाएंगे या बाहर बनाएंगे, छत पे जाके बनाएंगे, वो देखते हैं। लेकिन भाई स्टूडियो क्लीनिंग भी ज़रूरी है, क्योंकि भाई स्टूडियो गंदा होता है ना तो मज़ा नहीं आता गाइस मेरे को। बाहर से दीवार देखो आप और अंदर से देखो गाइस क्या सा लगता है, कांच वाच लगा के खतरनाक। देखो गाइस खतरनाक लगता है ना <laughs> इस कबाड़ के अंदर एक खतरनाक स्टूडियो। ये देखो भाई अपने स्टूडियो का हाल भी बेहाल हो रखा है, पूरा अस्त व्यस्त हो रखा है गाइस। तो आज इसको कंप्लीट चमकाएंगे। देखो भाई कितनी मिट्टी आती है, मैं दिखाता हूँ आपको। ये देखो गाइस इतनी मिट्टी आती है प्योर। तो गाइस इन सभी पतंगों को उठा के ढंग से जमाएंगे, चरखे वगैरह को उठाएंगे। सबसे पहले तो मैं पट्टी क्लीनिंग कर लेता हूँ। पट्टी क्लीनिंग करने के बाद में इन सब पतंगों को है ना यहाँ ऊपर रख देंगे, फिर उसके बाद में अपन आराम से वीडियो बनाएंगे यहाँ पे बढ़िया। मैं मिलता हूँ आपको कंप्लीट स्टूडियो की कंप्लीट क्लीनिंग के बाद। चलिए फाइनली जो स्टूडियो है उसकी क्लीनिंग भी कंप्लीट हो चुकी है। सब जगह मैंने पोंछा वगैरह जो लगाना था वो लगा दिया, यहाँ से पतंगों को हटा दिया है, नई पतंगों को यहाँ नीचे रख दिया है बंडल में। और ये वैसे भी खाला ही पड़ा था तो भाई यहीं पे रख दिया है मैंने, सही लगा मेरे को यहीं पे। और ये देखो यहाँ पे ऐसे कुछ जमा दिया और ये पट्टी बिल्कुल क्लीनिंग कर दी, यहाँ पे लट्टू लग रहा है ये अपना लैंप वाला। तो गाइस देखो कंप्लीट क्लीन होने के बाद कितना मस्त लगता है अपना स्टूडियो। और ये सबसे मस्त इलाका है गाइस स्टूडियो का। अब मिलते हैं अपन सीधा आपसे शाम को, नहा धोने के बाद, क्लास वगैरह लेने के बाद। चलो अखबार के साथ, राजस्थान पत्रिका के साथ, ये देखो ये भी आ गया, क्या बोलते हैं इसको, कैलेंडर 2023 का। तो गाइस ये देखो अभी मैं डेढ़ घंटे से यहाँ बैठा बैठा क्लास ले रहा था, और यहाँ पे देखो तीन पतंगे इकट्ठी कर लिए गाइस मैंने। बैठा बैठा यहाँ से पतंगे कट के आ जा रही है और मैं यहाँ से उठा उठा के ला रहा हूँ। तो गाइस अब नहा लेते हैं जल्दी से। अभी हम ये देख सकते हो आप पतंगे के वाला बाहर निकाल रखी है हमने। तो गाइस हम आज इन सबका रिव्यू देने वाले हैं। हमने फाइनली ये जो परचेज कर ली सकरात के लिए पतंगे, तो वो सभी आपको देखनी है। तो गाइस इससे नेक्स्ट वीडियो, इससे पहले वीडियो आपको मिल जाएगी, जाके देख लेना। मैं वीडियो बनाने से देखो गाइस अभी सर्दियों के अंदर इतना पसीना आता है गाइस, क्या बताऊँ। अभी पतंगे पैक कर दिए, इनको ऊपर रखेंगे, वो यहाँ कमरे स्टूडियो के अंदर रखेंगे और ऊपर चलेंगे फिर। अभी मैं तो खा रहा हूँ भाई दही रोटी, और ये पतंगे रखी, ये सामने लाला बैठा, लाला बैठ के पत मंजे की तरकीब से भर रहा है मंजा।
जस्ट काफ़ी सारी काफ़ी लंबी पतंग आई है, देखो गाइस वो रही। तो गाइस इतना लंबा मंजा है ना, तो भाई मैं तो ऊपर से अपनी चरखी मंगा रहा हूँ, उसके अंदर ही लगा रहा हूँ, सीधा अटैच करके सीधे इसको उड़ाएंगे। अब सकरात के बचे हैं सिर्फ कितने दिन, तीन दिन पतंगे, इसलिए पतंगों का जोर ज़्यादा है गाइस। ये देखो सनसेट भी होने वाला है, पतंगों पे पतंग छतों पे जा ढेर है गाइस। अभी मैं लंबी लड़ाता हूँ लेकिन ये बीच में आता है गाइस, ये बीच में डाल देता है, इसलिए मैं उड़ा ही नहीं रहा। छोड़ो, इसकी तीन चार पतंगे तो काट दी, फिर भी डीट है। <laughs> और सामने वाले परेशान है गाइस, सभी परेशान है। ये देखो गाइस कितनी पतंगे हैं, मज़ा आ रहा है गाइस। ये हमारे मंजे की क्वालिटी कुछ ऐसी है, सबसे खतरनाक यूपी बरेली का ओरिजिनल मंजा है। देखो गाइस इसकी धार देख के लोग डर गए गाइस। ये देखो कितना लंबा है और कितना मोटा, गांठों में लगाना पड़ता है गाइस इसको, जब जाके यूपी बरेली ओरिजिनल है। देखो गाइस, देखो गाइस खुद की क्वालिटी है, यूपी बरेली कुछ नहीं है गाइस, ये सबसे खतरनाक मंजा है ये। चलो उड़ा के देखते हैं कितने काट के आता है ये। तो गाइस आज है नेक्स्ट डे और अभी नेक्स्ट डे की दोपहर हो रही है गाइस। तो अभी हम देखो क्या लेके आए गाइस, देख समझ जाओ क्या लेके आए गाइस। लेकिन गाइस ये इसके अंदर कुछ और है, ये देखो दिखाता हूँ आपको, दिखाता हूँ गाइस आप। ये देखो सबसे पहले तो ये अपलम चपलम, ये कौन कौन खाता है अपने घर पे, कमेंट करना गाइस। ये देखो, और फिर उसके बाद में आता है मटर, चटर चटका, मटर का नाम हो गया गाइस चटका, तो ये मटर। उसके बाद में आती है बम्बैया, ये देखो। उसके बाद में चुटकी, ये देखो। उसके बाद में आती है सिल्वर पल्स खाली थैली, उसके बाद में बम्बैया, यही है बस। देख लो गाइस। मटर का मजा लेते हुए हम जा रहे हैं कहाँ पे पतंग लूटने के लिए। अभी Information सूत्रों से पता चला है कि भाई हमारी छत के आसपास पतंग आई है, तो गाइस उस पतंग को लेके आएंगे। चलो गाइस, ये देखो सूत्रों से पता चला था वो पतंग सूत्रों से आ चुकी है हमारे पास। जो क्या मस्त पतंग आई गाइस, देखो कितनी बड़ी है और मस्त है। इसको भी चेक कर ले, कोई पतंग पड़ी है तो। आज हम आते हैं ना एक बार छतों पे, तो सब पे चेक करके जाते हैं, क्या पता कौन सी पड़ी हो। नहीं है, आजा फिर, कोई बात नहीं। एक पतंग आई जो मस्त आ गई गाइस। दुकान है जो बिल्कुल रेडी हो चुकी है बिकने के लिए, सामान वामान बेचने के लिए हम बिल्कुल रेडी हैं। अपलम चपलम चुटकी सुपारी और बम्बैया और मटर, ये सब हमारी दुकान में आपको एनी टाइम उपलब्ध मिलेगा। ये देखो गाइस, इस थैली के अंदर लेके आया था इसको सामान को <laughs> दुकान वाला डाल दिया गाइस, इतना सारा सामान हो गया ना इसलिए। अब दुकान थोड़ी होलसेल मार्केट बढ़ रहा है गाइस हमारा धीरे धीरे, तो हमने भी थोड़ा ऐसे थैली हम देना है तो थोक के भाव में देना स्टार्ट कर दिया है गाइस। इसके सामान में से मैं मटर जीत चुका हूँ, बताऊँ कैसे। तो गाइस मैंने हम दोनों ने एक गेम खेला गाइस कि भाई मैं लगा रहा हूँ अपनी बम्बैया और तू लगा दे अपना मटर। तो गाइस इस ढक्कन को उछाल के मैंने उस साइड फेंक दिया और उसके बाद में सही मतलब इसने बोला गलत, मतलब इसने इसको बोल इसने बोला कि भाई हाँ भाई उल्टा आया है सीधा। हम दोनों सोच गए अपना अपना, भाई ये सीधा पड़ा था, मैं सीधा ही सोच गया था भाई मेरे को ये मटर मिल गया, मेरी बम्बैया मेरे पास आ गई। अब वो दोबारा पत्थर का गेम लगाया, कौन सा देखे पत्थर पत्थर लेके आएगा और उसके फिर टिक लगाएंगे और फिर देखते हैं कौन सा आता है कौन सा नहीं आता है गाइस। मैच जो स्टार्ट हो चुका है, तो गाइस मैं लगा रहा हूँ अपना मटर, इसका ही जीता हुआ गाइस मटर है। और तू क्या लगाएगा?
तो गाइस दोबारा से मटर लगा मटर लगा रहा है कि भाई मटर है इसके पास चार पाँच छः आठ लाया था, एक मैं वैसे खा गया इसका पॉकेट के अंदर, एक मेरे पास आ गया। तो ऐसे आठ मटर हैं इसके पास। तो अब अब ये जोजा करेगा फैसला कि कौन जीतता है और कौन नहीं जीत पाता। तो गाइस हम दोनों जोजा लड़ाएंगे और जो जोजे के अंदर जीतेगा वो लेके जाएगा एक और मटर, या फिर इसका मटर इसको वापस मिल जाएगा, इसका हिसाब हो जाएगा बराबर। चलो गाइस लड़ा के देखते हैं। अभी दोनों का जोजा रेडी है और देखते हैं गाइस। यो काटे। <laughs> तो गाइस मैं दोबारा जीत चुका हूँ। गाइस हमारे को मतलब नहीं है कुछ भी, हमारा तो दुकान में माल आना चाहिए। तो गाइस जोजे से जीत के आया हूँ, चटका लो। तो गाइस दो मटर आ चुके हैं, अब ये तो समेट समेट के जा रहा है। अगर ये ऐसे लड़ाता रहा तो क्या पता कब बर्बाद हो जाएगा इसी। तो बस ऐसे जोजे को लेके खड़ा था, मैं आया खींच के खत्म काम। कुछ ऐसा कि भाई मैंने इसको भेज दिया घर पे, और घर पे जाते ही भाई हमारे ऐसी पतंगे आके पड़ी। देखो गाइस ये देखो दो पतंगे पड़ी। तो भाई मैं यहाँ पे आया और उठाया, और अब गाइस इसको मैंने हैंड टू हैंड पंद्रह मिनट बाद में ही मेरे को इसको मैंने इसको वापस बुला लिया। गाइस अब खूब सारी पतंगे आई जा रही है, और ये आज लाइनिंग कहाँ क्या गई मेरे अंदर, इस कैमरे के अंदर चार लाइनिंग, पता नहीं गाइस आपको नहीं दिख रही होगी। सकरात का टाइम पास में आ रहा है, वैसे पतंगे भी ज़्यादा आ रही है। और हमारा लुटेरा देखो भाई, बस मैं बैठा ही था और हैंड टू हैंड पतंग आ गई गाइस, तो मेरे को उसको भेजना पड़ा हैंड टू हैंड। तो गाइस चलो अपन तो बम्बैया वगैरह खाते हैं भाई, काफ़ी टाइम हो गया था, दो पैसे ला के रख रखा हूँ इन सब चीज़ों को, इसके अंदर दिया था गाइस। ये देखो गुटके वाली थैली के अंदर सारा सामान मेरे को। भी इतनी बड़ी पतंग आई है, मस्त पतंग है गाइस। अब जैसे सकरात पास में आ रही ना, वैसे वैसे लंबी लंबी पतंग आई है गाइस, लेकिन लंबी पतंग अभी पकड़ नहीं पा रहे हम, क्योंकि भाई हमारे को दिखता ही नहीं है वो मंजा। और वो देखो अभी बहुत लंबी आई थी वो वाली भी, उसको पकड़ लिए। कहीं एक लंबी पतंग हमारे हाथ लगी है, और ये एक और आ गई गाइस, और ये एक और आ गई पन्नी की है। लंबी लंबी पतंगें आ जा रही है, इसके अंदर भर रहा हूँ। और ये देखो इतनी सारी पतंगें आ गई गाइस, ऊपर आने के बाद में चार चार पतंगें एक साथ आ रही है गाइस। और ये देखो अंटी करने के अंदर लगा हुआ है यहाँ से <laughs> काफ़ी लंबी पतंग ले लेके आएगा ये भी अभी।